अखिलेश की तारीफ क्यों कर रहे हैं वरुन गांधी क्या राहुल गांधी की बयान के बाद फस गए हैं वरुन क्या सपा में जमीन तलाश रहे हैं वरुन गांधी यूपी की सियासत में इन दिनों कई तरह के समीकरण बनते बिगडते हुए दिख रहे हैं UP के पीली भीत से BJP सांसत वरुन गांधी इन दिनों काफी चर्चा में है पिछले कुछ समय से कयास लगाए जा रहे हैं कि वरुन गांधी BJP को छोड़ कॉंग्रेस यक सपा में जा सकते हैं लेकिन कॉंग्रेस नेता रहुल गांधी ने इन कयासों पर विराम लगा दिया है लेकिन इस दोरान वरुन गांधी ने समाजवाधी पार्टी के नेता अखिलेश यादव की जम कर तारीफ की है तो आए जानते हैं इस रिपोर्ट में इस बयान के क्या है माईने वरुन गांधी पिछले कुछ समय से लगातार बीजोएपी के खिलाफ बोल रहे है जिसके बाद से ये चारो तरफ चर्चा है कि बीजोएपी 2024 के लोग सबाचुनाव में वरुन गांधी की टिकेट काट सकती है ऐसे में उनके बयानों से ऐसा लगता है कि अब नई पार्टी की तलाश में है लेकिन वो किस पार्टी में जाएंगे और उस पार्टी को कितना फायदा पहुँचाएंगे इस पर सवाल है क्योंकि एक समय ऐसा था जब वरुन गांधी की छवी कटर हिंदुवादी नेता वाली थी लेकिन अब BJP में उनकी पकड कमजोर हो गई है ऐसे उनके विचारधारा को लेकर भी राजनुतिक पार्टीों में डर है दरसल वरुन गांधी ने पीली भीत में एक जनसभा को सम्मोधित करते हुए किस्सा सुनाया उन्होंने कहा मैंने पूरा उत्तर प्रदेश खुमा है क्योंकि मैं अकसर अख़बारों में लेक लिखता रहता हूँ आपने पढ़े भी होंगे मैंने एक दिन सोचा कि वो कौन से आर्थिक मानक है जिसके तहट एक किसान या फिर आम आदमी आ जाए आखिर क्यों वो आत्म हत्या करने पर मजबूर होता है उस समय शायद अखिलेश यादव मुख्यमंत्री थे मैंने उनको एक चिठ्ठी लिखी थी मैंने कहा था कि मानिवर इसमें कोई राजनिती नहीं है जिसके बाद अखिलेश यादव ने बड़ा मन दिखाया था अखिलेश ने सुनी वरुन गांधी की बात वरुन गांधी ने किस्से को जारी रखते हुए कहा कि मैंने चिठ्ठी में आगे लिखा कि अगर मुझे प्रशासन से जानकारी मिल जाए कि पूरे उत्तर प्रदेश में कितने लोग हर जिले में इस मानक के अंतरगत आएं उन्होंने यानि एकलेश यादव ने बड़ा मन दिखा कर सारे अधिकारियों को बोला कि इसमें कोई राजनिती नहीं है इनकी मदद करिये ये कुछ करना चाहते हैं जिसके बाद हमने करीब 42,000 लोगों की सूची पाई उसके बाद मैंने सोचा कि इतना बड़ा काम शायद मैं अकेले नहीं कर पाऊंगा तब मैंने सोचा कि ये काम कैसे हम लोग कर सकते हैं इसमें उन्होंने मदद की और हम बिजनोर से लेकर गोरखपुर तक गए वहां स्थानिया रईस लोगों से मिले और उनसे इनकी मदद करने की गुहार की क्या सपा में जा सकते हैं वरुन गांधी वरुन गांधी इन दिनों अपनी पार्टी भाजपा से खासे खुश नजर नहीं आ रहे हैं पिछले दिनों महंगाई से जुड़ा उनका एक बयान सामने आया था जिसमें वो अपनी ही पार्टी को आड़े हाथों लेते नजर आ रहे थे पिली भीत में अखिलेश यादव को लेकर दिये उनके इस बयान के बाद सियासी अटकले तेज हो गई है और इसे उनकी सपा से बढ़ती नस्दीकियों के तरफ भी देखा जा रहा है ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि वो सपा जोईन कर सकते हैं तो ये थी वरुन गान्थी पर हमारी रिपोर्ट आपको कैसी लगी ये रिपोर्ट कमेंट बॉक्स में बताएँ साथ ही इस पूरे मामले पर आप क्या कहना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में लिखे बाकी देश दुनिया की खबरों के लिए बने रहे जनसत्ता के साथ धन्यवाद